नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट अमित पुरी आप सबका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे हाल ही में आई माननीय Punjab and Haryana high court की एक खास जजमेंट के बारे में, जिसमें हाई कोर्ट ने सीआरपीसी की धारा 125 के तहत Maintenance यानी कि भरण पोषण के मामले को लेकर एक बहुत ही खास जजमेंट दी है। हाल ही में माननीय Punjab and Haryana high court ने Maintenance यानी कि गुजारे भत्ते भरण पोषण के मामले में खास टिप्पणी करते हुए साफ किया है कि सीआरपीसी की धारा 125 के प्रोविजंस को ऐसी वाइफ्स, ऐसी पत्नियों के द्वारा दुरुपयोग नहीं किया जा सकता जो बिल्कुल हष्ट पुष्ट हैं, तंदुरुस्त हैं, लेकिन वह जानबूझकर घर पर खाली बैठी हैं। हाई कोर्ट ने सख्त टिप्पणी करते हुए साफ किया कि ऐसी वाइफ्स को, ऐसी पत्नियों को सीआरपीसी की धारा 125 के तहत Maintenance यानी कि गुजारा भत्ता अलाउ नहीं किया जा सकता। दोस्तों, Punjab and Haryana high court की इस खास जजमेंट के बारे में डिटेल में बात करेंगे, पर आगे बढ़ने से पहले अगर किसी ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें व बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं Punjab and Haryana high court की इस खास जजमेंट के बारे में। यह जजमेंट दी गई है जस्टिस निधि गुप्ता जी की सिंगल बेंच द्वारा। इस केस के फैक्ट्स थे, इस केस में पत्नी द्वारा कोर्ट में दलील दी गई कि वह एक सीधी सादी औरत है जो गांव की रहने वाली है। दूसरी ओर उसका पति बतौर मिस्त्री काम करता है और वह बारह हजार रुपये महीना कमाता है। पत्नी के वकील ने हाई कोर्ट को बताया कि शादी के दौरान लड़की के साथ बुरी तरह मारपीट हुई थी, जिसके चलते पति के खिलाफ आईपीसी की धारा चार सौ अट्ठानवे ए, चार सौ छह, तीन सौ तेईस, पाँच सौ छह के तहत एक एफआईआर दर्ज हुई थी, जो अभी पेंडिंग है, जिसको लेकर केस चल रहा है। पत्नी के वकील ने हाई कोर्ट को बताया कि क्यों फैमिली कोर्ट ने पत्नी की Maintenance एप्लीकेशन को खारिज कर दिया। वकील ने कोर्ट को बताया कि पत्नी फैमिली कोर्ट में अपने बच्चों की date of birth, birth place और बर्थ टाइम नहीं बता सकी, जिसके चलते फैमिली कोर्ट ने पत्नी की Maintenance एप्लीकेशन को खारिज कर दिया। पत्नी के वकील ने हाई कोर्ट को बताया कि फैमिली कोर्ट ने गलती से यह माना है कि पत्नी जो है वह एक प्राइवेट कंपनी में काम करती है और छह से सात हजार रुपये प्रति महीना कमाती है, इसीलिए फैमिली कोर्ट ने पत्नी की Maintenance एप्लीकेशन को खारिज करते हुए साफ किया कि पत्नी सीआरपीसी की धारा 125 के तहत Maintenance यानी कि गुजारे भत्ते को लेने की हकदार नहीं है। हाई कोर्ट ने पत्नी के वकील की दलीलों को सुनने के बाद व फैमिली कोर्ट के ऑर्डर को पढ़ने के बाद टिप्पणी करते हुए साफ किया कि फैमिली कोर्ट ने पत्नी की Maintenance एप्लीकेशन को इसलिए खारिज किया था क्योंकि कोर्ट ने पाया था कि पत्नी 2014 से बिना किसी वजह के अपनी मर्जी से अपने पति के घर को छोड़कर चली गई थी, इसलिए उसकी Maintenance एप्लीकेशन को खारिज कर दिया गया। इस केस के रिकॉर्ड को देखने के बाद हाई कोर्ट ने यह भी पाया कि इस शादी में दो बच्चे पैदा हुए थे, जो दोनों बच्चे अपने पिता की कस्टडी में हैं, अपने पिता के साथ ही रह रहे हैं। और हाई कोर्ट ने यह भी पाया इस दौरान दोनों बच्चे माइनर हैं जिनकी उम्र एक से तीन साल थी। इस दौरान पत्नी द्वारा अपने बच्चों की कस्टडी के लिए भी किसी प्रकार का कोई केस नहीं डाला गया। केस के फैक्ट्स को मद्देनजर रखते हुए हाई कोर्ट ने सख्त टिप्पणी करते हुए साफ किया कि ऐसी पत्नियां CrPC की धारा 125 के तहत Maintenance हासिल करने की हकदार नहीं है। हाई कोर्ट ने यह साफ माना कि पत्नी जो है वह एक प्राइवेट कंपनी में काम कर रही है, वह छः से सात हजार रुपये प्रति महीना कमा रही है। वहीं दूसरी ओर जो दो नाबालिग बच्चे हैं वह भी उसके हस्बैंड के पास हैं और बूढ़ी माँ की जिम्मेवारी भी उसके पति पर है, जिन सबका वह गुजारा चला रहा है। वहीं दूसरी ओर जो पत्नी है वह अकेली अपने माँ बाप के घर रह रही है, उसके ऊपर ऐसी कोई जिम्मेवारी नहीं है। हाई कोर्ट ने एक बहुत अहम टिप्पणी करते हुए साफ किया कि जब पत्नी बिल्कुल हष्ट पुष्ट है और वह तंदुरुस्त है तो यह उसकी जिम्मेवारी बनती है कि वह अपना गुजारा खुद चलाए, अपने लिए काम वह खुद। हाई कोर्ट ने साफ किया कि CrPC की धारा 125 के तहत गुजारा भत्ता यानी कि Maintenance तब अलाउ की जाती है जब पत्नी को नाजायज तरीके से अकेला छोड़ दिया जाता है और वह अपना गुजारा चलाने में असमर्थ होती है। सारी दलीलों को सुनने के बाद, सारे सबूतों को एनालाइज करने के बाद हाई कोर्ट ने साफ टिप्पणी की कि CrPC की धारा 125 का दुरुपयोग नहीं किया जा सकता। जो पत्नियां हष्ट पुष्ट हैं, तंदुरुस्त हैं, वह घर बैठकर CrPC की धारा 125 का नाजायज फायदा नहीं उठा सकती। ऐसे केसेस में गुजारे भत्ते को, Maintenance को अलाउ नहीं किया जा सकता। इसीलिए हाई कोर्ट ने पत्नी की Maintenance एप्लीकेशन को, गुजारे भत्ते की पिटीशन को खारिज कर दिया। दोस्तों, यह कहना गलत नहीं होगा, Punjab and Haryana high court ने पतियों के हक में एक बहुत जबरदस्त जजमेंट दी है। आप सबको यह जजमेंट कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।